तो लास्ट वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आप लोगों का बजट 15,000 के रेंज के आसपास है तो आप लोग कौन से स्मार्टफोन को परचेस कर सकते हैं। उस वीडियो में मैंने आप लोगों को पांच स्मार्टफोन के बारे में बताया था, तो आप लोग अगर चाहें तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। मैं उस वीडियो का लिंक description में दे दूंगा या फिर आप लोग मेरे चैनल पर भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों का बजट जो है बीस हज़ार के आसपास है तो आप लोग कौन से गेमिंग स्मार्टफोन को परचेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर मेरा डिस्क्लेमर सुन लीजिए, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप लोगों को बीस हज़ार के रेंज में आप लोगों को एकदम से आर ओ जी फोन 5 या फिर R O G phone 6 7 जो भी आया है तो उस लेवल का परफॉर्मेंस आप लोगों को इस फोन में देखने के लिए मिल जाएगा। जी नहीं गाइस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग बीस हज़ार रुपये के आसपास पैसे को लगा रहे हैं जिससे आप लोग अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। तो अब चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब हमारी लिस्ट में यहाँ पर सबसे पहला फ़ोन जो है वो निकल कर आ जाता है OnePlus की तरफ से, जिसका मॉडल है Nord CE2 Lite 5G। अब इसके मैं फीचर्स के बारे में बताऊं तो यहाँ पर आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है 6.59 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो कि 120 हर्ट्ज का I P S L C D panel लगा हुआ है इसमें। और इसमें आप लोगों को स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है। अगर हम लोग इसके प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये फ़ोन आप लोगों को अमेजॉन पर अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने के लिए मिलता है। तो इस फ़ोन का लिंक मैं description में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर इस फ़ोन को परचेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोगों के सामने दूसरा फ़ोन निकल कर आता है Samsung की तरफ से, जो कि है Samsung Galaxy M52 5G। अब इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 6.7 इंच का full H D plus super AMOLED display देखने के लिए मिलता है, जो कि 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले हो जाता है। अगर हम लोग इसके बैटरी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने के लिए मिलता है। अगर हम लोग इसके प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इस फोन में यूज़ किया गया है स्नैपड्रैगन 778G का प्रोसेसर। तो ये भी फ़ोन बहुत ही ज़्यादा कमाल का हो जाता है। अगर गाइस आप लोग इस फ़ोन को भी परचेस करना चाहते हैं तो इस फ़ोन का प्राइस जो है आप लोगों को अमेजॉन पर देखने के लिए मिल जाएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि बीस हज़ार में आप लोगों को ये फ़ोन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप लोग चाहें तो इस फ़ोन को भी परचेस कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग यहाँ से बढ़ते हैं तीसरे फ़ोन की तरफ। तो यहाँ पर हम लोगों के सामने तीसरा फ़ोन निकल कर आ जाता है Poco की तरफ से, जो कि है Poco X4 Pro। अब इसके हम लोग फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 6.7 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, जो कि 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। इस फोन में आप लोगों को पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने के लिए मिलता है और ये फोन जो है 67 वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अगर हम लोग इसके रैम और रोम के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को छह जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज भी देखने के लिए मिलता है। और इसमें जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है स्नैपड्रैगन 695 का जो प्रोसेसर है उसे यूज़ किया गया है इस फ़ोन में। और अगर हम लोग इसके प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये फ़ोन जो है आप लोगों को फ्लिपकार्ट पर अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने के लिए मिलता है। अब हम लोग बढ़ते हैं चौथे फ़ोन की तरफ। तो आज की हमारी लिस्ट में यहाँ पर फोर्थ नंबर पर Xiaomi की तरफ से Xiaomi Note 10s निकल कर आ जाता है। इसमें हम लोगों को 6.43 इंच का AMOLED डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, जो कि 60 हर्ट्ज का पैनल है। अगर हम लोग इसके प्रोसेसर के बारे में बात करें, यहाँ पर आप लोगों को MediaTek की तरफ से आने वाला Helio G95 प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है। अगर हम लोग इसके रैम और रोम के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को छह जीबी रैम और चौंसठ जीबी इंटरनल स्टोरेज देखने के लिए मिलता है। और इन सभी फ़ोन में एक चीज़ कॉमन है कि आप लोगों को इन सारे फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलती है। अगर हम लोग इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्राइसिंग के साथ आता है। यहाँ पर आप लोगों को अमेजॉन पर यह फ़ोन देखने के लिए मिल जाएगा सिर्फ तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। अब हम लोग आज के लिस्ट का सबसे लास्ट फ़ोन की तरफ बढ़ते हैं जो कि Realme की तरफ से आने वाला Realme 9 हो जाता है। अगर हम लोग इसके स्पेक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 6.4 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज का पैनल यूज किया गया है इस फोन के अंदर। और इसमें लगा हुआ है स्नैपड्रैगन की तरफ से आने वाला 680 प्रोसेसर। और बाकी चार फोन की तरह इस फोन में भी आप लोगों को 5000 एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलती है। और यहाँ पर आप लोग इस फोन को 33 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ चार्ज कर सकते हैं। अगर हम लोग इसके प्राइस के बारे में बात करें तो इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है। ये फ़ोन आप लोगों को अमेज़न पर सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में देखने के लिए मिलता है। तो गाइस, अगर आप लोग इन पांच फ़ोन में से किसी भी फ़ोन में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप लोग नीचे दिए गए लिंक से जाकर आप लोग उस फ़ोन को परचेस कर सकते हैं। अगर गाइस इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों का कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। और अगर ये वीडियो और चैनल का कंटेंट पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.